ऑल राइट गाइस, तो शुरू करते हैं आज के टेक अपडेट्स और देखते हैं आज कौन कौन सी न्यूज़ है जो आपके लिए बहुत ही जरूरी और आपके लिए जानना जरूरी होगा। Hey guys, welcome to MK authority. Guys, पहली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। गाइस, पहली न्यूज है वो है व्हाट्सएप की तरफ से। अगर आपने कल नोटिस किया होगा तो आपका व्हाट्सएप जो है वो कुछ ना कुछ गड़बड़ कर रहा था। अगर आप कल रात साढ़े आठ बजे के बाद व्हाट्सएप को अगर आप न्यू इंस्टॉल करते या रजिस्टर करने की कोशिश करते तो रजिस्टर नहीं होता। और कल आपने नोटिस किया होगा साढ़े आठ बजे के बाद में आपका जो भी लास्ट सीन है वो नहीं दिख रहा था। अगर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा, और अगर आप ऑनलाइन भी होते तो वो आपका ऑनलाइन नहीं दिखा रहा होता। गाइस, ये एक व्हाट्सएप का एक ट्रबल था जो कल था, बट आज फिक्स कर दिया गया है। चलिए गाइस, बात करते हैं यहाँ पर मोटोरोला की। तो मोटोरोला एज लाइट जो है इसके लीक्स निकल कर आए हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि इसके अंदर क्वाड कैमरा सेटअप होने वाला है, जहां पर 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर होने वाला है और इसके अंदर चार जीबी रैम और छह जीबी रैम अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन के साथ ये स्मार्टफोन आ सकता है। और यहाँ पर स्नैपड्रैगन का 760G processor जो है वो मिलने वाला है। अब देखते हैं कि आगे मोटोरोला इसे कब लॉन्च करता है। चलिए गाइस, बात करते हैं यहाँ पर OnePlus Z या आप कहो Nord by OnePlus, इस स्मार्टफोन के बारे में। गाइस, यहाँ पर लीक निकल कर आई है, जहां पर हमें पता चलता है कि इस स्मार्टफोन में अब 30 वाट का चार्जर यहां पर मिलने वाला है। और यहां पर हमें कुछ शॉकिंग न्यूज पता चलती है, जहां पर OnePlus के को फाउंडर ने यहां पर लीक किया है और पता चलता है कि ये स्मार्टफोन 300 डॉलर में जो है वो बिक सकता है। तो 300 डॉलर जो है वो तेईस हजार के लगभग प्राइस होने वाली है। तो देखते हैं कि OnePlus इसकी प्राइस पच्चीस हजार रखता है, जैसा कि इससे पहले सर्वे में पता चला था, या उससे घट के 24 या 23,000 तक आता है। चलिए गाइस, बात करते हैं यहाँ पर Realme C11 के बारे में। तो गाइस, ये Realme C3 का एक सक्सेसर होने वाला है, जहां पर हमें पता चलता है कि इसके अंदर MediaTek का जो है P35 processor मिल सकता है। तो देखते हैं कि MediaTek का ये प्रोसेसर के साथ ये स्मार्टफोन जो है वो कब लॉन्च होगा। गाइस, आपको पता होगा Oppo F15 जो है ये स्मार्टफोन इंडिया में बाईस हजार रुपए में बिकता है, बट यहाँ पर इसके अंदर एक और नया वेरिएंट जो है वो आ सकता है, जहां पर ये ब्लेजिंग ब्लू या कहूं तो ब्लू वेरिएंट जो है वो बहुत ही जल्दी लॉन्च हो सकता है इस स्मार्टफोन का। तो जो भी ब्लू कलर का वेट कर रहे थे आपके लिए ये हाजिर होने वाला है। चलिए गाइस, बात करते हैं यहाँ पर Samsung Galaxy Note 20 series के। तो गाइस, यहाँ पर बहुत सारे लीक्स जो है इससे पहले हमने देखा था Note 20 का, Note 20 Ultra का कल, और आज हमें पता चलता है कि Note 20 सीरीज के स्मार्टफोन्स में हमें NFC का सपोर्ट जो है वो देखने को मिलेगा। तो आप लोग जो भी सैमसंग पे के जरिए अपने पेमेंट जो पे करते हैं वो लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छी न्यूज होने वाली है।
चलिए गाइस बात करते हैं यहाँ पर ओप्पो के ट्रू वायरलेस ईयरफोन्स के बारे में, Oppo W11। गाइस ये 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 ट्रू वायरलेस ईयरफोन जो है वो जून 25 तारीख को लॉन्च होंगे गाइस, इस लीक के मुताबिक तो यही पता चलता है। और आ, देखते हैं कि इसकी प्राइस क्या रखी जाएगी लीक्स के हिसाब से, तो इसकी प्राइस जो है वो तीन हजार रुपए के आसपास होने वाली है। तो तीन हजार की प्राइस में अगर ये लॉन्च होंगे तो यहाँ पर ये सेगमेंट में जो है थोड़े से कम पैसे अगर आप आपके पास होंगे तो आपके पास रियलमी और और रेडमी के भी ऑप्शंस है। तो देखते हैं कि ये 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 ट्रू वायरलेस ईयरफोन्स आने के बाद ये किस तरह परफॉर्म करेगा। गाइस iPhone SE 2020 जो है वो लॉन्च हो गया है, जहां पर बहुत ही अच्छी कॉम्पिटिटिव प्राइस में ये स्मार्टफोन मिलता है। बट अब यहां पर लीक निकल रहा है जहां पर हमें पता चलता है कि iPhone SE 2020 जो है वो अब इंडिया में मैन्युफैक्चर हो सकता है। अगर ये इंडिया में मैन्युफैक्चर हो गया तो यहां पर हमें इसकी प्राइस जो है वो शायद कम मिलेगी। और अगर एप्पल अपने प्रोडक्ट्स इंडिया में इंडिया में अगर मैन्युफैक्चर करते रहा तो हमें एक लाख रुपए देकर फोन खरीदने की जरूरत नहीं, एक लाख से कम में ही हमें अच्छे अच्छे स्मार्टफोन जो है वो देखने को मिल सकते हैं एप्पल की तरफ से। Guys last year Moto Razr जो है वो लॉन्च होया था, जहां पर इंडिया में इसकी प्राइस जो है वो एक लाख पच्चीस हजार रुपए रखी गई थी। बट बहुत से लोगों ने इसे नहीं लिया क्योंकि डिस्प्ले का इश्यू जो है वो बहुत ही ज्यादा बड़ा इश्यू था। बट अब इसका सक्सेसर जो है वो लॉन्च होने वाला था इस साल, बट शायद इस साल लॉन्च नहीं होगा। इसका जो लॉन्च जो है वो डिले कर दिया गया, पता नहीं इसका रीजन तो हमें पता नहीं चला। बट अगर लॉन्च डिले हो भी गया परवाह नहीं, बट अगर अच्छा अगर वहां पर मैन्युफैक्चर होगा और अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ मैन्युफैक्चर, जहां पर डिस्प्ले डिस्प्ले इश्यू भी जो है वो उसे अगर फिक्स कर दिया गया तो यहां पर हमें कोई टेंशन की बात नहीं होगी। चलिए गाइस बात करते हैं यहां पर मी टेन की। मी टेन तो लॉन्च हो गया था गाइस, यहाँ यहाँ पर इसका एक अपडेट आया है। इस अपडेट में सिक्योरिटी की पैच के साथ साथ नाविक का भी सपोर्ट यहां पर मिलेगा अब मी टेन में। गाइस नाविक जो है वो एक इंडियन सैटेलाइट के जरिए इंडिया के मैप्स बताने का जरिया है और इंडिया की चीज ही हमें इंडिया के रास्ते बताएगी, तो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि इंडिया के रास्ते इंडिया के अलावा दूसरे कंट्रीज को ज्यादातर पता नहीं होगा। चलिए गाइस बात करते हैं लावा फोन के बारे में। गाइस कल लावा का एक स्मार्टफोन जेड सिक्सटी सिक्स जो है वो उसके लीक्स निकल कर आए थे और अब लावा जो है वो बहुत जल्दी दो स्मार्टफोन जो है वो लॉन्च कर सकता है। गाइस लावा जो है वो इंडियन इंडियन कंपनी है जहां पर इसके स्मार्टफोन जो है वो पहले अच्छे थे, बट अब कंपटीशन के आते आते ये स्मार्टफोन तो खामोश हो गया था। अगर ये अगर लावा जो है वो अच्छे फोन अगर मैन्युफैक्चर करता है, हम इंडियंस क्यों नहीं लेंगे। गाइस आप अमेज़न में बहुत सारे चीजें आप ऑर्डर करते हो, बहुत सारी चीजें मिलती भी हैं और अब शायद आप शराब यानी अल्कोहल भी जो है वो अमेज़न ऑर्डर कर पाएंगे। गाइस यहाँ पर अमेज़न को जो है वो सर्टिफिकेशन मिल गया है, शायद ये वेस्ट बंगाल में बहुत ही जल्दी आ सकता है।
और देखते हैं कि पूरे इंडिया में कब आएगा। अगर अब शराब की भी अगर डिलीवरी मिल गई तो लोगों को बाहर जाकर लाइन में ठहरना नहीं पड़ेगा इस लॉकडाउन में। चलिए गाइस बात करते हैं यहाँ पर एप्पल की। तो एप्पल शायद अपने नए और खुद के प्रोसेसर जो है वो बना सकता है अपने मैकबुक के लिए। गाइस एप्पल के जो लैपटॉप है उसके अंदर इंटेल के प्रोसेसर मिलते हैं और अब शायद एप्पल खुद के प्रोसेसर जो है बना सकता है, खुद के चिप्स जो है बना सकता है, जहां पर हमें VR टेक्नोलॉजी जो है वो मिल सकती है, यानी वर्चुअल रियलिटी। तो वो देखते हैं कि एप्पल इसे कब शुरू करता है और अगर एप्पल ने शुरू किया तो क्या ये इंटेल प्रोसेसर से कंपीट कर पाएगा, देखते हैं। चलिए गाइस बात करते हैं यहाँ पर Microsoft Surface Duo फोन के बारे में। गाइस ये एक्चुअली एक डुअल स्क्रीन स्मार्टफोन होने वाला है और पता लगता है कि ये जल्द ही लॉन्च होगा क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट जो है वो एंड्रॉइड 11 पर काम कर रहा है। तो लगता है कि ये स्मार्टफोन जल्दी लॉन्च होगा एंड्रॉइड 10 से, यानी उसके अंदर एंड्रॉइड 10 मिलेगा और वो लॉन्च होने के बाद जल्द ही एंड्रॉइड 11 का भी जो है वो अपडेट मिल सकता है। तो गाइस बस इतने थे आज के टेक अपडेट्स न्यूज़। शायद बहुत कम थे आज क्योंकि आज वीकेंड है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब जो है वो कर दीजिएगा। और रोज़ ऐसी टेक्नोलॉजी अगर आपको न्यूज़ चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और रोज़ देखते रहिए। गुड बाय, जय हिंद।